मुल्सरातन धर्म कीजै, श्री राम कृष्णा भगवान कीजै, श्री शांकर भगवान कीजै, श्री लक्ष्मिंदारायण भगवान कीजै, जर्दम् में मैया कीजै, सद्गुर तेउनाव महराज कीजै, सद्गुर सर्वानन्द महराज कीजै, सद्गुर शांती प्रकाश महराज कीजै, सद्गुरु भरिदास राम महराज की जै, सर्वसंतन की जै, प्रेम प्रकाश मंजल की जै, अम्रापुर दर्बार की जै, गंगा मैया की जै, सिकत हिंजिय में सत गुर दिलडी दाहूं करे, उभर वचन था उध्मा, रात्या दी हैं रडे सिकत हिंजिय में सत गुर दिलडी दाहूं करे, धूरी अहिन काया में दोह कया मुखे, माफ कयो से सत गुर शरन अवांजे पे, महर कयो काम यते, भवजल पार तरे, सिकत हिंजिय में सत गुर दिलडी दाहूं करे, महंजे मन पापी अखे, पाण अची कर पवितर, ओट्र अज्ञा ब्याच दे, वर्तो मूँ तुहीं जो दर, उठा अच्छा प्या छटे, वर्तो मूँ तुहीं जो दर, साहे बतो खा सवाए, साहे बतो खा सवाए, साहे तकी न सरे, सिंकतो हीं जिय में सत्य गुर, दिलडी दाहूं करे, उमर्वेई अवगुण में, सुकृत कुगीन संभरां, उर्वेई अवगुण में, सुकृत कुण संभरां, आश्र अथम गुर आसू, मार्गत हैं जे मरां, प्रेमसंदो देप्यालो, भावी असान भरे, सिक्कतों यह में सत्य गुर, दिलडी दाहूं करे, तेउं गुण ही तेई, जिन में जीव बधा, तेउं कुण ही तेई, जिन में जीव बधा, स्वालम जो सुन साई, निरगुण नाम दे सदा, शांत सची मां पाया, तुहिं जो ध्यान धरे, सिक्तों यह में सत्य गुर, दिलडी दाहूं करे, दिलडी दाहूं करे, राग जोग भजन पांचमा, सिक्क तुहिं जी हमें सत्य गुर, दिलडी दाहूं करे, इस बजन में गुरु माराज जी जो प्रेमी गुर्देव के शिश जिग्यासु के हिर्दे में अपने गुर्देव के प्रती प्रेम उमरता है मन व्याकुल रहता है उसकी दशा का वर्नन कर रहे हैं कि हे गुर्देव आपके विरह में मेरा दिल बहुत व्याकुल है बार बार मेरे मन से उदगार उठते हैं रात हो या दिन आपका ही चिंतन मन में चलता रहता है कि कब आप से मिलन होगा कब आपके दर्शन होंगे कूरिय है नकाया में लोह कया मूँ के मन शरीर को प्राप्त करने के पश्चाद भी मेरा मन पाप करमों से अलग नहीं हुआ मन पाप करम में नरंतर रत है लगा हुआ है बहुत दोश दुर्वण मुझे में है किरपा करके उन सब को आप ख्षमा करें माफ कह उसे सद्गुर शरण अमान ये पही मैं आपकी शरण में हूँ जो मेरे से पाप हुए है अप राद दुए उनको आप ख्षमा करें मैं रखयो कामयते भवजल पार तरे ऐसी आप करपा करो कि मैं ससंसार साजर से पार हो जाओ दोश दुर्वणों से मुक्त हो जाओ मुझे मन पाप यखे पान अची कर पवित्र मेरा मन जो पाप में डूबा हुआ है पाप का चंतन नदंतर करता है उसको आप आकर के पवित्र बनाए पाप कर्म का वीचार भी मेरे मन में न उठे ऐसी आप करपा करें आपके सवा दूसरा कोई मुझे आसरा आधार आश्रे नहीं मैंने आपकी ओट गही है आपके दरवाजे पे पड़ा हुआ हूँ साय बतोखा सवाय साय तक की नसरे आपके बिना एक पल भी मेरा गुजरता नहीं आपकी समर्ती और जाद और आपके बिना मेरा एक पल भी समर्ने वाला नहीं आपकी कृपा होगी तो मेरा जीवन समर जाएगा उमर वेई अवगुण में सुकृत की नसरा मेरी सारी आयू पाप करते करते बीत गई अवगुणों में बीत गई सुकृत अच्छा करम शुब करम कोई मैंने किया नहीं आश्रवंदी गुरासू मारक तेंजे मरा सद्गुर स्वामी टेमुरा माराजी के गुर्देव श्री आसू राम जी ते तो उन स्वामी आसू राम जी को प्रार्थना करते हैं वजन में गुर्देव कि आपके मारग में मैं पड़ी हुई हूँ आप करपा करें मेरा उद्धार करें प्रेम संदो दे प्यालो भावी असान भरी आप करपा करके मुझे प्रेम अमरत का पान कराएं आपकी करपा होगी और आपके आशिरवात सही मेरे मन में प्रभु प्रेम जागेगा तेम गुण ही टेई जिन में जीव बधा त्रे गुण्या विशया वेदा निस्त्रे गुण्यो भवार जुना गीता में भगवान केते हैं कि तीनों गुणों से ये स्रिष्टी बनी हुई है और तीन गुण से उपर उठके मुझे प्राप्त करना है वही बात इस भजन में गुरु महराज जी प्रार्थना कर रहे हैं कि तीनों गुणों से ये सारा संसार बंदा हुआ है स्वाल मंजो सुन साई निर्गुण नाम दे सदा आप मेरी विने सुनके मेरे मन से इस त्रगुणी माया को हटा दू मैं आपके नाम का जब करूँ शांत सची मापाया तुएंजो ध्यान धरे आपके ध्यान सुमरण के द्वारा परम शांती परम आनंद की मुझे प्राप्ति हो ऐसी कृपा आप करें कि मेरा मन नरंतर आप में लगा रहे तो इस भज़न में गुरु माराजी श्री गुर्देव के आगे प्राठना कर रहे हैं और उनकी कृपा का दान मागए अमरा पुरबाणी पड़तुं प्रेमी प्रेमसा पाय सुमत संतोश एख मियाजी खाणी भर्यल जह में भावजी रस्वारु हानी वचन हड़ाए पाय पद पूरण निर्वानी अंग संग थे साणी हर हंद तोसा सत गुरू महमा आबे अंत सत गुरते मुरामजी महमा आबे अंत ठायो जग कल्यानले प्रेम प्रकाशी पंथ अनभे पाणिय सारचो प्रेम प्रकाशी ग्रंथ पाय सगेन पारकु महमा आह अनंत भगतन ले भगवन्त आयो मानश रूप में थत गुरते मुराम के है उपकार अनंत दिया मुलक जगत को श्री प्रेम प्रकाशी ग्रंथ दूबत जीव अपार है भवसंद है बे अन्त सेत बनायाता है पर प्रेम प्रकाशी ग्रंथ सद वारी जाओं सदा वारी पर बलहार जिस वारी पर बैठ के ग्रंथ रचा सुखकार वारी मर्थन जानिये वारी अम्रत धार वारी पर वानी बनी ग्रंथ हुआ साकार सागरमन्थन से मिला अम्रत घट सुखराशी उरमन्थन से प्रगटिया ग्रंथ प्रेम प्रकाशी अंध तमस का दीप लओ जों करती है लाश अंतर तम में दीप सम वानी करे प्रकाश पंथ आप का अमर है और अमर है धाम ग्रंथ आप का अमर है धन गुर्टे उराम अमरा पुर्वानी दो ब्रह्म दर्शनी जान कविता चंद दोहा वली पांच रतन प्रधान पांच रतन मिलकर बना ग्रंथ प्रेम प्रकाश पठन मनन से होता है पंच कलेश विलाश सत्नाम साकी प्रेम प्रकाश ग्रंथ की अमर्त मई महमा मई आनंद मई करणा वर्षनी ब्रह्म अमर्त वर्षनी अंतर दृष्टी उनमेशनी सर्व व्याधी विनाशनी भाव पाश विमोचनी कल्यान कारी ये वानी है प्रेम प्रकाश ग्रंथ में सिंधी अमरापुर्वानी हिंधी अमरापुर्वानी भजर्थ ब्रह्म दर्षनी कवितावली, छंदावली और दौावली पांच अरतन है और इनका अनुवाद सरल अर्थ, भाव अर्थ इस श्रंखला में किया जा रहा है तो प्रेमी गण उस वानी का अर्थ समझ कर वास्तविक सुख और आनंद की प्राप्ती करे अनंत अदपद रहस्य से भरी वई गुरु माराजी की वानी है कहीं पे सरल है, तो कहीं पे उलट बासियां रहस्यमई वचंद इस वानी में भरे वई है तो उनका भावार्थ इस श्रंखला के द्वारा प्रस्तत किया जा रहा है पढ़के, समझके, मनन करके, उनका लाप प्राप्द करके अपने जीवन को हम सफल बनाए